बिना सरेंडर किए अरविंद Kejriwal अपने साथ शीश महल से क्या क्या ले गए, इसकी जानकारी तो अब तक सामने नहीं आई है, लेकिन Akhilesh Yadav के रिश्तेदार और बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम Tejaswi Yadav सरकारी बंगले से बहुत कुछ लेकर खिसक गए। बंगले में लगे सरकारी सामान को अपना माल समझकर Tejaswi Yadav बेड से लेकर एसी तक उखाड़ कर ले गए। डाइनिंग टेबल और सोफा भी गायब हो गया। बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री Tejaswi Yadav ने पांच देशरत्न मार्ग वाला सरकारी बंगला खाली कर दिया है। Tejaswi Yadav इस बंगले में नेता प्रतिपक्ष रहते हुए रह रहे थे, लेकिन बंगला खाली होने के बाद नया विवाद खड़ा हो गया। बीजेपी ने आरोप लगाया कि बंगले से कीमती सामान गायब है। Tejaswi Yadav जब डिप्टी सीएम बने थे तो इस बंगले को रेनोवेट कर काफी कीमती सामान लगाए गए थे। जब उन्होंने बंगला खाली किया तो सभी सामान गायब है। बिहार के नए डिप्टी सीएम Samrat Chaudhary को यह बंगला आवंटित हुआ। वे दशहरे के बाद इसमें शिफ्ट होंगे। बीजेपी नेता दानिश इकबाल ने आरोप लगाया कि Tejaswi Yadav ने बंगला खाली तो कर दिया, लेकिन कीमती सामान ले गए। दानिश इकबाल के अनुसार नए सोफे को यहां से ले जाया गया और कबाड़ से लाकर पुराने और जर्जर सोफे यहां रख दिए गए। दानिश ने आगे कहा कि इसके अलावा एसी भी उखाड़ कर ले जाया गया और कबाड़ से लाकर पुराना एसी बाहर फेंक दिया गया। हाइड्रोलिक पलंग गायब है, ड्रेसिंग टेबल का महंगा मिरर गायब है। इसके अलावा बाथरूम को तोड़ दिया गया, टोटी उखाड़ ली गई। उन्होंने आरोप लगाया कि सरकारी संपत्ति को यहां से उठाकर अपनी संपत्ति समझकर ले जाने की कोशिश की। जितने भी महंगे सामान थे उसे यहां से उखाड़ लिया गया। दानिश इकबाल ने बताया कि बैडमिंटन कोर्ट के कारपेट को भी उखाड़ लिया गया, फाउंटेन की लाइट्स को भी उखाड़ लिया गया। सरकारी संपत्ति की लूट की गई। जिम वाले रूम में महंगे इक्विपमेंट्स लगाए गए थे, वो देखने से लगता ही नहीं कि यहाँ कभी जिम खाना भी था। जिस तरीके से Tejaswi Yadav ने डिप्टी सीएम के बंगले को खाली किया, कुछ इसी तरीके से Akhilesh Yadav 2017 में चुनाव हारने के बाद सीएम के बंगले को खाली करके गए थे। मुख्यमंत्री आवास खाली करने से पहले वहां खूब तोड़फोड़ मचाई गई। सभी कीमती सामान अपने साथ लेकर चले गए। बंगले में जितनी टोटियां लगी थीं सभी खोल ली गई, इसलिए उन्हें टोटी चोर कहा जाता है। तब से सरकारी संपत्ति को अपना समझकर ले जाने वालों के लिए टोटी चोर शब्द का इस्तेमाल किया जाने लगा। बीजेपी नेता दानिश इकबाल ने भी Tejaswi Yadav को टोटी चोर कहा।